हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए इस वीडियो में 11 जून के इंपॉर्टेंट current affairs को लेके आई हूं। फ्रेंड्स, आज की क्लास मैं आपके लिए लेने वाली हूं। सर कहीं 2 दिन के लिए बाहर गई हैं, सो अभी हम आपके साथ जुड़े रहेंगे 2 दिन तक। तो आप भी हमारे साथ इस वीडियो का आनंद लें और अच्छे से हम इस वीडियो को कवर करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए यहाँ पे सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। daily current affairs की वीडियो में फ्रेंड्स हम आपके लिए लेके आते हैं मोस्ट 15 प्लस क्वेश्चंस। कम टाइम में 100% रिजल्ट के साथ हम इस वीडियो में आपके लिए क्वेश्चन लेके आए हैं। सो इस वीडियो में लास्ट तक देखिए फ्रेंड्स, ज़रूर जुड़े रहें। और आपके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बताना चाहती हूँ कि इस वीडियो में मैंने आपके लिए 2 चीज़ें और नई एड ऑन करी हैं और वो क्या क्या हैं। daily current affairs तो हम पढ़ते ही हैं, साथ ही में आज हम एक नया टॉपिक कवर करने वाले हैं जो current affairs से रिलेटेड है, जो कि है फ्रेंड्स अभी हाल ही में जो भी नए राष्ट्रपति देखिए चुने गए हैं उनसे रिलेटेड हम बात करेंगे 10 क्वेश्चंस के बारे में। उसके बाद फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे भूगोल के पर्वत टॉपिक से। तो आज का जो टॉपिक रहेगा भूगोल का वो पर्वत है। देखिए, सो पर्वत टॉपिक से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा आपके लिए, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए फ्रेंड्स इस वीडियो को अब शुरू करती हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम पिछले दिन के यानी जो कल हमने क्वेश्चंस करे थे उनका हम current affairs एक बार ना रिवाइज करते हैं। जून 2024 में भारत में किसने लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के पद की शपथ ली? तो आप सभी जानते हैं कि नरेंद्र मोदी जी ने अभी तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है और ऐसा आप कह सकते हैं कि दूसरी बार ऐसे कोई प्रधानमंत्री बने हैं जो 3 बार जो है लगातार बन गए हैं प्रधानमंत्री। इनसे पहले जवाहरलाल नेहरू जी ने लगातार 3 बार प्रधानमंत्री के पद पर शपथ ली थी। अगला क्वेश्चन देखिए, EY world entrepreneur of the year award, इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये अवार्ड मिला है विलियन सुबैया को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप 2024 में सरबजोत सिंह ने 10 मीटर एयर पिस्टल में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। फ्रेंच ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो महिला एकल का जो टाइटल है ये जीता है ईगा स्वीटिक ने। फ्रेंच ओपन देखिए आपका जो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं ना 4, उनमें से एक आता है फ्रेंच ओपन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे PNB MetLife India insurance के MD और CEO के रूप में नियुक्त किया गया है? Answer is Sameer Bansal.
नेक्स्ट देखिए, 2024 तीरंदाजी एशिया कप चरण 3 प्रतियोगिता में भारत के लिए एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीता? कुमुद सैनी ने। संयुक्त राष्ट्र महासभा के 79th जो सत्र है उसके अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? आंसर is Philemon यांग को। अगला क्वेश्चन है, जून 2024 में किस देश को भारतीय सहायता से निर्मित 900 मेगावाट की अरुण तृतीय जल विद्युत परियोजना की मुख्य सुरंग में सफलता मिली है? तो किस देश को मिली है? नेपाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 700 मीटर लंबे पैदल यात्री राष्ट्रीय एकता पुल का अनावरण किया है? तो फ्रेंड्स, हंगरी देश ने इस पुल का अनावरण किया। इसके बाद क्वेश्चन है, Dilip Bose life time achievement पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? नरसिंह और रोहिणी लोखंडे को। अगला क्वेश्चन देखिए, जून 2024 में 10 ट्रिलियन रुपए का आंकड़ा पार करने वाला देश का पहला म्यूचुअल फंड हाउस कौन सा बन गया? तो ये है SBI mutual fund. इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चुनाव आयोग के अनुसार आम चुनाव 2024 में कुल कितने प्रतिशत मतदान हुआ? तो इस बार 2024 में देखिए टोटल 65.79% जो है मतदान हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून 2024 में आधिकारिक तौर पर किसे आंध्र प्रदेश की पूर्ण राजधानी घोषित किया गया है? तो अब देखिए आंध्र प्रदेश की जो पूर्ण राजधानी है वो कौन सी है? अमरावती। ठीक है, अब अमरावती जो है आप लोग याद रखें। इसके बाद देखिए वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अनुसार 2024 में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा गोल्ड का खरीदार कौन बन गया है? आंसर है भारत देश। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के लैब ने गैर संक्रामक निपा वायरस जैसे कण विकसित किए हैं? तो किस राज्य के लैब ने इसको डेवलप किया है? सही आंसर है केरल ने। इसके बाद है देखिए 2026 में विश्व एथलेटिक्स अल्टीमेट चैंपियनशिप के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ होगा? तो ये होगा बुदापेस्ट हंगरी में। तो ये फ्रेंड्स हमारे पिछले दिन के current affairs थे, तो थोड़ा सा हमने इसका क्विक रिवीजन कर लिया है। अब बात करेंगे आज के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। सो पहला क्वेश्चन देखिए, जून 2024 में लगातार दूसरी बार किसने सिक्किम के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? सो अभी हाल ही में देखिए सिक्किम के दूसरी बार मुख्यमंत्री कौन बने हैं? प्रेम सिंह तमांग। ठीक है फ्रेंड्स, प्रेम सिंह तमांग जो है सिक्किम के दूसरी बार बन गए हैं मुख्यमंत्री और अभी उन्होंने शपथ भी ली है। सो सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा के अध्यक्ष प्रेम सिंह तमांग ने राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली और ये लगातार दूसरी बार है जब ये सिक्किम के मुख्यमंत्री बने हैं। जो शपथ ग्रहण समारोह था उसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? सिक्किम के पालजोर स्टेडियम में।
राज्यपाल जो है यहाँ के लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, उन्होंने जो है प्रेम सिंह तमांग को शपथ दिलाई। पहली बार ये कब चुने गए थे? तो पहली बार 2019 में देखिए ये सिक्किम के मुख्यमंत्री बने थे और फिर से 2024 में ये नियुक्त हुए हैं सिक्किम के मुख्यमंत्री। सिक्किम राज्य की बात करें तो अगर थोड़ा सा मैप में थोड़ा जाएं तो सिक्किम जो है ना, इधर देखिए फ्रेंड्स नेपाल है और यहाँ पे भूटान है और इसी के बीच में एक स्टेट है छोटा सा, सिक्किम स्टेट है। स्थापना हुई थी इसकी 16 मई 1975 को। राजधानी है गंगटोक। मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग और राज्यपाल हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। आते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, किसे ग्रामीण विकास विभाग में निदेशक नियुक्त किया गया है? तो कौन अपॉइंट हुए हैं? राइट आंसर है राजप्रिय सिंह। तो फ्रेंड्स ये ग्रामीण विकास विभाग में निदेशक जो है नियुक्त किए गए हैं। बात करते हैं यहाँ पे राजप्रिय सिंह के बारे में। सो ये भारतीय वन सेवा के 2010 बैच के अधिकारी हैं और अभी ये ग्रामीण विकास विभाग में निदेशक नियुक्त हुए हैं। 5 साल की अवधि के लिए जो है इनको नियुक्त किया गया है। बात थोड़ा सा करें ग्रामीण विकास मंत्रालय के बारे में तो देखिए इस मंत्रालय की स्थापना हुई थी 20 जनवरी 1980 को। मुख्यालय इसका है नई दिल्ली भारत में और इसके मंत्री कौन है? तो गिरिराज सिंह, जिनके पास ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय है। ठीक है, तो मंत्री का नाम भी जो है फ्रेंड्स याद रखें। क्लियर है फ्रेंड्स यहाँ तक दोनों क्वेश्चन? चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए। फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए तो फ्रेंच ओपन जो भी टूर्नामेंट हुआ है, टेनिस टूर्नामेंट है ये, और इसमें पुरुष एकल का खिताब जीता है कार्लोस एल्कराज ने। कार्लोस एल्कराज ने पेरिस के रोलैंड गैरोस में फ्रेंच ओपन पुरुष एकल के फाइनल में अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को हराकर अपना पहला खिताब जीता है। तो ये इनका जो है फ्रेंच ओपन का पहला देखिए खिताब है, इसको याद रखिएगा। 21 साल के हैं कार्लोस एल्कराज और इस टूर्नामेंट में सभी 3 दिग्गजों पर ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले सबसे कम उम्र के भी ये व्यक्ति बन गए हैं। फ्रेंच ओपन के विजेताओं की बात करते हैं देखिए तो पुरुष एकल जीता है कार्लोस एल्कराज ने। महिला एकल की बात करें तो ये जीता है ईगा स्वेतियाक ने। पुरुष युगल जिसे हम कहते हैं मेंस डबल किसने जीता है? मार्सेलो अरेवालो और मैट पाविक ने। इसके बाद देखिए अगले विजेता महिला युगल यानी वुमेन्स डबल की बात करें, ये टाइटल जीता है कोको गॉफ और कैटरीना सिनियाकोवा ने। एक और हमें याद रखना है मिश्रित युगल जो होते हैं मिक्स्ड डबल, ये किसने जीता है? लॉरा सीजमुंड और एडवर्ड रोजर वेस्लिन। तो ये सभी विजेता हमें याद रखने हैं कौन से टूर्नामेंट के? French open.
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विश्व प्रत्यायन दिवस कब मनाया गया है? सो बात करते हैं वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे की। तो फ्रेंड्स ये मनाया कब गया है? 9 जून को। सो हर एक साल देखिए 9 जून को मनाया जाता है विश्व प्रत्यायन दिवस। ये अंतर्राष्ट्रीय प्रत्यायन मंच और अंतर्राष्ट्रीय प्रयोगशाला प्रत्यायन सहयोग द्वारा स्थापित एक वैश्विक पहल है। इसका उद्देश्य है विभिन्न क्षेत्रों में प्रत्यायन के महत्वपूर्ण महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना। सबसे पहली बार देखो ये मनाया कब गया था, तो 9 जून 2008 को सबसे पहली बार जो है इसको मनाया गया था। अब इम्पॉर्टेंट आते हैं कि 2024 में इसकी थीम क्या रही, ये हमारे एग्जाम के लिए देखिए इम्पॉर्टेंट है। प्रत्यायन कल को सशक्त बनाना और भविष्य को आकार देना। इंग्लिश में कहेंगे accreditation empowering tomorrow and shaping the future. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये इसकी रही 2024 की थीम। अगला क्वेश्चन देखिए, नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट 2024 के पहले संस्करण के पुरुष और महिला वर्ग में विजेता कौन है? सो हमें देखिए यहाँ पे पुरुष वर्ग में भी विजेता पूछे हैं और महिला वर्ग की भी विजेता पूछी है। सो पहले पुरुष की अगर बात करें तो पुरुष वर्ग में विजेता रही हैं मैग्नस कार्लसन और महिला वर्ग में विजेता रही हैं जू वेनसुन। तो यहाँ पे सही आंसर हमारा ऑप्शन सी रहेगा, ए और बी दोनों। आप लोगों से अलग अलग भी पूछ सकते हैं कि नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट में पुरुष वर्ग में विजेता कौन रहे या महिला वर्ग में, तो इसलिए दोनों हमें जो है यहाँ पे विनर्स का नाम याद रखना है। सो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं इसके बारे में। सो मैग्नस कार्लसन जो कि विश्व के नंबर 1 देखिए प्लेयर हैं, इन्होंने छठी बार जो है इसका खिताब जीता है। और जो महिला वर्ग में जिन्होंने जीता है जू वेनसुन, ये कौन से देश से हैं? तो ये चीन देश से हैं। भारत की प्रज्ञानंद आर ने इस प्रतियोगिता में पहली बार भाग लेते हुए तीसरा स्थान हासिल किया। तो थर्ड प्लेस पे इंडिया के रहे हैं प्रज्ञानंद आर और चौथे पर रही हैं भारतीय प्रतिभा वैशाली आर, तो ये चौथे स्थान पे रही। तो इंडिया के प्लेयर भी आप लोगों से पूछ सकते हैं, तो इनकी आपको पोजीशन याद रखनी है कि कौन सी ये पोजीशन पे आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वर्ष 2024 में किस भारतीय कंपनी को एशिया प्रशांत में सर्वश्रेष्ठ व्यवसाय नियामक के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कौन सी कंपनी को सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स सही आंसर है सेबी को। सो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो the Asian banker ने देखिए सेबी को भारत में प्रतिभूति बाजारों के लिए नियामकीय ढांचे को मजबूत करने में अपनी भूमिका के लिए एशिया प्रशांत में सर्वश्रेष्ठ व्यवसाय नियामक का पुरस्कार दिया है। ये जो पुरस्कार है वो सेबी के पूर्णकालिक सदस्य कमलेश चंद्र वार्ष्णेय ने हांगकांग में आयोजित एक समारोह में प्राप्त किया है।
सेबी यानी इसका पूरा नाम देखिए है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। स्थापना हुई थी इसकी 12 अप्रैल 1988 में, मुख्यालय है मुंबई में और अध्यक्ष कौन है? माधबी पुरी बुच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? CCI यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के सचिव बने हैं इंद्रपाल सिंह बिंद्रा। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे कौन नियुक्त हुए हैं? इंद्रपाल सिंह बिंद्रा। और इन्होंने ये किसकी जगह लेंगे? अनुपमा आनंद की जगह पर जो है ये नियुक्त होंगे। अनुपमा आनंद इन्होंने सितंबर 2023 में नियुक्ति के बाद इस्तीफा दे दिया था। अब कौन अपॉइंट होंगे? तो इनकी जगह पर इंद्रपाल सिंह बिंद्रा को सचिव नियुक्त किया गया है। CCI जो है यानी भारतीय स्पर्धा आयोग जो है देखिए इसकी स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और अध्यक्ष हैं रवनीत कौर। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर है? तो यहाँ पे इस रैंकिंग में देखिए इंडिया की पोजीशन पूछी है, तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत जो है वो 176वें जो है स्थान पर है। इस रैंकिंग की बात करें तो टोटल 180 इसमें देशों को शामिल किया गया, जिसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? 176। इसके अलावा जलवायु परिवर्तन सूचकांक की बात करें तो भारत उसमें 35 अंकों के साथ कौन से स्थान पे है? 133वें स्थान पे है। ठीक है, तो एक तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक हो गया जिसमें भारत 176वें और जलवायु परिवर्तन सूचकांक में भारत कौन से स्थान पे है? 133 स्थान पे है। अगर वायु गुणवत्ता की बात करें तो इस मामले में दक्षिण एशिया में भारत को 5वें देखिए स्थान पर रखा गया है। ये जो सूचकांक जारी किया है इसका अनावरण किया है अमेरिका के येल विश्वविद्यालय ने। अब यहाँ पे हमें शीर्ष देश भी याद रखने हैं, तो इसमें शीर्ष 3 देश देखिए कौन कौन से हैं? एस्टोनिया, लग्जमबर्ग और डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए जून 2024 में NPCI international payments limited ने UPI भुगतान को सक्षम करने के लिए किस दक्षिण अमेरिकी देश के साथ समझौता किया है? तो NPCI ने देखिए अभी UPI भुगतान को सक्षम करने के लिए पेरू देश के साथ में जो है समझौता किया है। NPCI की अंतर्राष्ट्रीय शाखा NPCI international payments limited ने दक्षिण अमेरिकी देश पेरू के केंद्रीय बैंक के साथ इस तकनीक को विकसित करने के लिए देखिए समझौता किया है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में UPI stake को तैनात करने के लिए किसी केंद्रीय बैंक के साथ NIPL की दूसरी साझेदारी है। ठीक है, तो UPI को एक तरीके से तैनात करने के लिए ये दूसरी साझेदारी है NIPL की।
NPCI जो है friends, National Payments Corporation of India, स्थापना हुई थी इसकी 2008 में। इसका मुख्यालय है मुंबई में और MD CEO देखिए कौन है इसके, दिलीप असबी। बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। सो अगला क्वेश्चन है, इसरो ने देखिए जलवायु डेटा के लिए किस देश के साथ तृष्णा मिशन पर सहयोग करने की घोषणा की है? मिशन का नाम भी इम्पॉर्टेंट है जो कि है तृष्णा मिशन, और इसके लिए इसरो ने किस देश के साथ में सहयोग करने की घोषणा करी है? सही आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे फ्रांस। इसरो ने एक उपग्रह मिशन तृष्णा की घोषणा की और ये मिशन देखिए भारत और फ्रांस के बीच एक संयुक्त पृथ्वी अवलोकन उपग्रह मिशन है। तो ये एक तरीके से आप कह सकते हो कि तृष्णा मिशन जो है एक जॉइंट मिशन है भारत और फ्रांस का। इस मिशन की बात करती हैं। सो तृष्णा उच्च रेजोल्यूशन प्राकृतिक संसाधन मूल्यांकन के लिए जो है थर्मल इंफ्रारेड इमेजिंग सैटेलाइट जो है इसको संदर्भित करता है। इस मिशन का उद्देश्य क्या है? तो इसका प्राथमिक उद्देश्य है वैश्विक स्तर पर सतह के तापमान और जल प्रबंधन की निगरानी करना। तो हमारा जो अर्थ की सतह का देखिए तापमान है उसका ये मूल्यांकन करेगा और जल प्रबंधन की भी ये निगरानी करने का काम करेगा। इसी के लिए इस मिशन जो है इसकी घोषणा की गई है। ये भारत और यूरोप में भीषण गर्मी की समस्याओं का समाधान करेगा। कब लॉन्च होगा? तो ये मिशन 2025 में लॉन्च होगा। इसका जीवन काल कितना है मिशन का? 5 वर्ष। इसरो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इंडिया की स्पेस एजेंसी है। इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। मुख्यालय है इसका बेंगलुरु में और इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप 2024 में जीतने वाली पहली भारतीय फाइटर कौन बनी है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि पहली बार देखिए कोई भारतीय फाइटर जो है चैंपियनशिप जीती है और इनका नाम क्या है? पूजा तोमर। MMA fighter पूजा तोमर ने लुइसविले में अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप में मुकाबला जीतने वाली ये पहली भारतीय बनकर जो है इन्होंने इतिहास रच दिया। तोमर ने हराया किसे? तो पूजा तोमर ने महिलाओं के स्ट्रोवेट वर्ग में ब्राज़ील की रेयन डॉस सेंटोस को हराया है। पूजा तोमर वैसे बिलोंग कहाँ से करती हैं? तो ये उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के बुधाना गांव से जो है बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में किस देश के माउंट कनलाउन ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो अभी हाल ही में देखिए माउंट कनलाउ जो है इसमें विस्फोट हुआ है और ये माउंट जो है या ये ज्वालामुखी पर्वत कहाँ पे है? तो ये फिलीपींस में है।
मध्य फिलीपींस में माउंट कलनाओ ज्वालामुखी के फटने के बाद सैकड़ों लोगों को निकासी केंद्रों में शरण लेनी पड़ी, तो वहाँ से लोगों को थोड़ा सा रेस्क्यू किया गया। माउंट कनलाउन के बारे में बात करें तो ये फिलीपींस के निग्रोस द्वीप के उत्तर मध्य भाग में स्थित एक स्ट्रेटो ज्वालामुखी है। ये निग्रोस द्वीप पर सबसे ऊंचा पर्वत है और दुनिया में किसी भी द्वीप पर 42वीं सबसे ऊंची चोटी है माउंट कनलाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून 2024 में महासागर स्थिति रिपोर्ट 2024 को किसके द्वारा जारी किया गया है? अभी हाल ही में फ्रेंड्स महासागर स्थिति जो रिपोर्ट है इसे रिपोर्ट को जारी किया है किसने? यूनेस्को ने। क्या है देखिए इस रिपोर्ट के बारे में थोड़ा सा बात करें तो 2022 के संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन के दौरान अंतर सरकारी महासागरीय आयोग द्वारा शुरू की गई यूनेस्को महासागर स्थिति रिपोर्ट 2024 महासागर की वर्तमान स्थिति का एक व्यापक अवलोकन प्रदान करती है। तो करंट में जो हम ओशियंस हैं, जो महासागर हैं, किस तरह की उनकी स्थिति है उसके बारे में ही इस रिपोर्ट में देखिए बताया गया है। इसका प्राथमिक उद्देश्य सतत विकास के लिए महासागर विज्ञान के संयुक्त राष्ट्र दशक की प्रगति को ट्रैक करना और हमारे महासागरों के लिए एक स्थायी भविष्य सुनिश्चित करने की दिशा में प्रयासों को प्रेरित करना जो है इसका प्राथमिक उद्देश्य है। यहाँ पे देखिए एक ऑर्गेनाइजेशन की बात हुई है, यूनेस्को। यूनेस्को का पूरा नाम है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन। यूनेस्को की स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। मुख्यालय इसका पेरिस में है और महानिदेशक हैं फ्रांस के आंड्रे अजोले। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, जून 2024 में अंतरिक्ष से अर्थ राइज की तस्वीर लेने वाले अपोलो 8 अंतरिक्ष यात्री विलियम एंडर्स की 90 वर्ष की आयु में विमान दुर्घटना में मृत्यु हो गई। ये किस देश से थे? फ्रेंड्स इनका नाम क्या है? विलियम एंडर्स, और ये कौन से देश से थे? तो ये हांगकांग से थे। सेवानिवृत्त अंतरिक्ष यात्री विलियम एंडर्स चंद्रमा की परिक्रमा करने वाले पहले 3 मनुष्य में से एक जिन्होंने नासा के अपोलो 8 मिशन के दौरान अर्थ राइज तस्वीर खींची थी। अभी इनकी जो है विमान दुर्घटना में मृत्यु हो गई। इनका जन्म 17 अक्टूबर 1933 को हांगकांग में हुआ था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जून 2024 में भारत और कतर के बीच निवेश सहयोग मजबूत करने के लिए निवेश पर संयुक्त कार्यबल की पहली बैठक का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये पहली ही बैठक हुई जो कि भारत और कतर के बीच जो निवेश सहयोग है उसको मजबूत करने के लिए हुई थी ये बैठक, और ये हुई थी बैठक कहाँ पे? नई दिल्ली, भारत में। ठीक है फ्रेंड्स, तो इंडिया में ये बैठक हुई थी।
और देखिए इसके बारे में बात करें, थोड़ा सा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो संयुक्त कार्य बल की सह अध्यक्षता आर्थिक मामलों के सचिव अजय सेठ, यानी इंडिया की तरफ से इस मीटिंग में कौन थे? अजय सेठ थे। और कतर की तरफ से अगर बात करें तो कतर सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अवर सचिव मोहम्मद बिन हसन अल मलकी जो है, इन्होंने अध्यक्षता करी थी इस मीटिंग की। ये जो बैठक हुई थी, इस बैठक में देखिए भारत और कतर के बीच जो मजबूत आर्थिक संबंध है उनके महत्व को रेखांकित किया गया, यानी जो भी इंडिया और कतर के बीच के संबंध हैं उनको हाईलाइट किया गया था इस बैठक में। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, जून 2024 में संयुक्त राष्ट्र ने किस देश को ब्लैकलिस्ट कर दिया है? हाल ही में अभी यूनाइटेड नेशन ने इजराइल को देखिए अभी क्या कर दिया है, ब्लैकलिस्ट कर दिया है। तो इजराइल हमास जंग में अब तक 15,571 बच्चों ने जान गंवाई है। यूएन ने इजरायली हमलों में हुई इन हत्याओं को दुनिया के लिए शर्मसार माना है। इजराइल पर लगे रही मानव अधिकारों के उल्लंघन के आरोपों को देखते हुए यूनाइटेड नेशन ने जो है इजराइल को ब्लैकलिस्ट कर दिया है। संयुक्त राष्ट्र ने इजराइल के अलावा हमास और जो फ़िलिस्तीनी जिहाद है उसको भी लिस्ट ऑफ शेम, जो कि शर्मनाक सूची है, उसमें शामिल किया है। तो अभी आप सभी जानते हैं कि इजराइल हमास की जो जंग हुई थी उसमें काफ़ी ज़्यादा बमबारी हुई थी, बहुत नुकसान हुआ, बहुत लोगों ने अपनी जान गंवाई, जो कि एक शर्मनाक घटना है पूरे, अगर हम बात करें पूरे वर्ल्ड के लिए ही। बात करें यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र की, तो इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। मुख्यालय है देखिए सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में, और महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। इसके बाद इजराइल की बात करें तो इजराइल की राजधानी है जेरूसलेम, मुद्रा है यहाँ की शेकेल, राष्ट्रपति हैं इजाक हर्जोग और प्रधानमंत्री हैं इजराइल के बेंजामिन नेतन्याहू। तो फ्रेंड्स, ये हमारे आज के थे daily current affairs के क्वेश्चंस। क्लियर हो गए सारे क्वेश्चन। चलिए अब पहले हम बात करेंगे आज का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे 2024 के राष्ट्रपति, जो भी देखिए नए अपॉइंट हुए हैं राष्ट्रपति, उनसे रिलेटेड हम दो टॉप 10 यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सो पहले देखिए ताइवान के राष्ट्रपति कौन बने हैं? लाई चिंग ते। ये आपको लोगों से डायरेक्ट देखिए एग्जाम में क्वेश्चन बन जाएगा, इसलिए ये अच्छे से इस टॉपिक को कवर ज़रूर करें। नेक्स्ट देखिए इंडोनेशिया के राष्ट्रपति कौन बने हैं? प्रबावो सुबियांतो। क्रोएशिया की बात करें तो क्रोएशिया देश के राष्ट्रपति बने हैं आंद्रे प्लेंकोविक। नेक्स्ट कंट्री है स्लोवाकिया। स्लोवाकिया के राष्ट्रपति हैं फ्रेंड्स कौन? Peter Pellegrini. Next है सिंगापुर के राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो सिंगापुर में राष्ट्रपति बने हैं थर्मन शनमुगरत्नम।
इसके बाद देखिए नेक्स्ट, मिस्र के देखिए तीसरी बार यहाँ पे राष्ट्रपति बने हैं अब्देल फताह अल सिसी। रूस देश की बात करें तो रूस के राष्ट्रपति बने हैं व्लादिमीर पुतिन और ये रूस देश के पांचवीं बार बने हैं राष्ट्रपति। हंगरी के राष्ट्रपति चुने गए हैं तमास सुलियोक। अजरबैजान के पांचवीं बार राष्ट्रपति बने हैं इल्हाम अलीयेव। ठीक है, कौन बने हैं? इल्हाम अलीयेव। और फिनलैंड देश की बात करें तो यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं अलेक्जेंडर स्टब। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे टॉप 10 कंट्रीज़ के राष्ट्रपति जो अभी न्यूली अपॉइंट हुए हैं। तो ये आपका current affairs से ही टॉपिक जुड़ा है और इम्पॉर्टेंट भी है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम बात करेंगे आज का डेली जीके बूस्टर, जिसमें हम टॉपिक लेके आए हैं आपका भूगोल से पर्वत। सो पर्वत टॉपिक से जुड़े हम इम्पॉर्टेंट यहाँ पे 10 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए इन क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये माउंट एवरेस्ट है और माउंट एवरेस्ट जो है ये कहाँ पे जो है सिचुएटेड है? तो ये नेपाल में है। नेपाल में वैसे इसे माउंट एवरेस्ट नहीं कहा जाता, नेपाल में जो है इसको कहा जाता है फ्रेंड्स सागर माता। ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सो देखिए अगर हम भारत की बात करें, थोड़ा प्रायद्वीपीय भारत की, तो हमारा जो ये वाला पोर्शन है ना इधर, ये है आपका पूर्वी घाट और इधर आपका ये हो गया आपका कौन सा, पश्चिमी घाट। तो अगर पूर्वी घाट की बात करें तो पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी, जो कि उड़ीसा में है। इसकी हाइट है 1501 मीटर। इसके बाद क्वेश्चन में पूछा है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडाई, जो कि है केरल में। कितनी हाइट है इसकी? 2695 मीटर। अगला देखिए क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को कौन सी पहाड़ियाँ मिलती हैं? यानी जहाँ पे पश्चिमी घाट पूर्वी घाट मिलते हैं ना, वहाँ पे पहाड़ियाँ कौन सी है? नीलगिरी पहाड़ियाँ। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं हिमालय कहाँ स्थित है? कुमाऊं हिमालय की बात करें तो ये सतलुज और काली नदी के मध्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर है फ्रेंड्स गुरु शिखर, जिसकी हाइट है 1722 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो तमिलनाडु राज्य की सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा पहाड़ियाँ और इनकी हाइट है देखिए 2637 मीटर की। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गारो खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? तो फ्रेंड्स ये मेघालय में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस्ता और दिहांग नदी के बीच स्थित हिमालय पर्वत के भाग को क्या कहा जाता है? तो तीस्ता और दिहांग नदी के बीच जो हिमालय पर्वत का भाग है उसे कहते हैं असम हिमालय। और आज का डेली जीके बूस्टर का लास्ट हमारा क्वेश्चन है, उड़ीसा की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये है देवमाली, जिसकी ऊंचाई है 1672 मीटर। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे जो डेली जीके बूस्टर में हमने जो भूगोल का पर्वत टॉपिक लिया था आज, उसके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए हैं। तो आज का जितने भी क्वेश्चंस वाला सेशन था वो पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम आप लोगों से टेस्ट में दो क्वेश्चन यहाँ पे पूछने वाले हैं, इनके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, जून 2024 में लगातार दूसरी बार किसने सिक्किम के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? पहला क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन देखिए क्या है, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर है? तो आप जल्दी से आप फ्रेंड्स इन दोनों क्वेश्चन के आंसर लिख दीजिए हमें कमेंट बॉक्स में। और आज का फ्रेंड्स daily current affairs का इंपॉर्टेंट सेशन हमारा यहाँ पे पूरा होता है। अब फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस आपके साथ करते हैं। सो फ्रेंड्स अगर आप हमारी कोई भी ई बुक बाय करना चाहते हैं, ये सभी ई बुक्स आपके एग्ज़ाम में देखिए बहुत हेल्प करेंगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इन ई बुक्स में दिए गए हैं, तो उसके लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट करें www.ravibooks.pdf.com। तो गूगल पे आप सिंपली सर्च करके हमारी वेबसाइट को ओपन करके इन सभी ई बुक्स के बारे में देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप daily current affairs का देखिए PDF चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है current affairs by Ravi, इसे आप ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम पर आप सर्च करें करंट अफेयर बाय रवि, तो वहाँ पे आपको हमारा ये ग्रुप मिल जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आपको जो हमारे डेली करंट अफेयर की PDFs हैं वो आपको यहाँ पे अवेलेबल कराई जाती हैं। और इतना ही नहीं फ्रेंड्स, आपके लिए एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि है फ्रेंड्स हमारी एप्लीकेशन। सो फ्रेंड्स आप प्ले स्टोर से जो है एप्लीकेशन हमारी रवि स्टडी जीके को डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन पे आप अपना जीके क्विज़, जो आपका daily current affairs हम आप पढ़ाते हैं, तो मॉर्निंग आपको वीडियो मिल जाती है और इवनिंग तक आपको क्विज़ यहाँ पे मिल जाता है उसी वीडियो का जो हम क्वेश्चंस आपको करा रहे हैं। तो आप यहाँ पे अपना डेली जो है current affairs का क्विज़ ज़रूर लगाएं, उससे आपका जो current affairs है वो अच्छे से देखिए और जो है रिवाइज़ हो जाएगा और आप हैं एग्ज़ाम के लिए भी अच्छे से उसको प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आप इस एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड करें फ्रेंड्स, और जो ई बुक्स हैं वो आपको मिल जाएंगी हमारी वेबसाइट से। तो ये थी फ्रेंड्स आज की हमारी ये daily current affairs की वीडियो। I hope so हमने जितने क्वेश्चन डिस्कस करे हैं वो अच्छे से आपको समझ आए होंगे। अगर आपको आज का ये हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को फ्रेंड्स लाइक ज़रूर करेगा, शेयर ज़रूर करें और आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.